सभी किसान मित्रों को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Infotech farming leader में। किसान मित्रों, दिनांक है आज 9 सितंबर 2022 यानी कि zero nine zero nine two two, नौ सितंबर 2022 है किसान भाइयों, और वार शुक्रवार फ्राइडे। बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मंडी इंदौर की चौइत्रा मंडी, वहीं मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी मंडी शाजापुर मंडी। दोनों मंडियों में तीनों जिनसों की आलू प्याज लहसुन तीनों जिनसों की कितनी आमदनी देखने को मिली है, तीनों जिनसों में का क्या शुरुआती नीलामी का रेट निकल कर आया है शाजापुर मंडी का। इंदौर मंडी की बोली अभी स्टार्ट नहीं हुई है, अभी समय हुआ है नौ और वीडियो आपके पास आएगा साढ़े नौ बजे। बात कर लेते हैं किसान भाइयों की में हम आज किस किस विषय पर बात करने वाले हैं। सरकार बफर स्टॉक निकालने की तैयारी में है मोदी जी। वहीं अगर मैं बात करूं किसान भाइयों, दिल्ली गुवाहाटी जैसे अन्य बड़े शहरों में प्याज का रेट कम करना चाहती है सरकार। इंदौर और शाजापुर दोनों मंडी में प्याज की आवक में ज़बरदस्त इजाफा देखने को मिला है। शाजापुर मंडी में शुरुआती नीलामी का क्या भाव निकल कर आया है, बस इन्हीं विषय में हम बात करेंगे। साथ ही साथ मैं कौन कौन सी मंडी के भाव बताने वाला हूँ। इंदौर, शाजापुर, मालेगांव मुंगसे मंडी, नासिक की सटाना मंडी, नासिक की नामपुर मंडी, अहमदनगर की संगमनेर मंडी, अहमदनगर जिला है महाराष्ट्र का, अहमदनगर की संगमनेर मंडी, नासिक की पीपलगांव मंडी, महाराष्ट्र की सोलापुर मंडी, नासिक की येवला मंडी, पारनेर मंडी, इन सभी मंडियों की जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। कल के भाव इंदौर मंडी में, इंदौर मंडी के भी कल के भाव दूंगा, लेकिन सिर्फ शाजापुर मंडी के आज के ताज़ा भाव देने वाला हूं आपको शुरुआती नीलामी के। नीलामी प्रोग्राम जस्ट अभी दस मिनट पहले शुरू हुआ है और मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। इसके बाद वीडियो आएगा डेढ़ बजे, उसको आप देखना बिल्कुल भी ना भूलें। उसमें आपको ए टू जेड जानकारी दी जाएगी दोनों मंडियों की। चलिए शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं शाजापुर मंडी में शुरुआती नीलामी का क्या रेट निकल कर आया है और दोनों तीनों जिनसों का क्या रेट, तीनों जिनसों की कितनी आमदनी देखने को मिली है। तो शुरुआत कर लेते हैं शाजापुर मंडी से, बात कर लेते हैं आवक की। सबसे पहले तीस से बत्तीस हज़ार प्लस कट्टे की आवक देखने को मिली है प्याज की। लहसुन की आवक चार हज़ार पैकेट शुरुआती नीलामी में किसान भाइयों शाजापुर मंडी में। बात कर लेते हैं लहसुन के भाव की। सौ रुपये से लगा के अट्ठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से निकल कर जा रही है लहसुन। अच्छी क्वालिटी की अगर है तो दो हज़ार तक बिक रही है शुरुआती नीलामी में। वहीं अगर बात करें किसान भाइयों शुरुआती नीलामी प्याज के रेट की, पचास रुपये से लगा के सौ रुपये प्रति कट्टे के हिसाब से खादू बिक रहा है। सौ रुपये से लगा के पाँच सौ रुपये में गोल्टी, चार सौ से लगा के छः सौ रुपये में गोल्टा, छः सौ से लगा के सात सौ रुपये में हमारा लड्डू प्याज। वहीं किसान भाइयों सात सौ रुपये से लगा के आठ सौ रुपये में मीडियम प्याज, आठ सौ से नौ सौ में मुक्कल प्याज, नौ सौ से हज़ार में हमारा एक्स्ट्रा सुपर प्याज और हज़ार से ग्यारह सौ रुपये में हमारा फुल गोला साइज़ का जो एक्सपोर्ट क्वालिटी का प्याज है वो बिक रहा है शुरुआती नीलामी में। भाव अगर ऊपर जाता है तो वह जानकारी मैं आपको डेढ़ बजे वाले वीडियो में अवेलेबल करवा दूंगा किसान भाइयों।
तो ये तो हो गई प्याज और लहसुन की जानकारी। शाजापुर मंडी में आलू बिल्कुल भी नहीं आता है किसान भाइयों, बिल्कुल बंद है अभी हाल फिलहाल। टमाटर की अगर बात करें तो टमाटर भी करीब करीब पाँच सौ रुपये प्रति कैरेट से लगा के छः सौ सात सौ रुपये प्रति कैरेट तक जा रहा है शाजापुर मंडी में किसान भाइयों। चलिए अब शुरुआत कर लेते हैं इंदौर की चौतरा मंडी की कल के भाव की। कल किसान भाइयों पचास रुपये से लगा के सौ रुपये तक प्रति कट्टे के हिसाब से हमारा खादू प्याज गया है। सौ रुपये से लगा के पाँच सौ प्रति क्विंटल में गोल्टी गई है। पाँच सौ से लगा के सात सौ प्रति क्विंटल में गोल्टा है। आठ सौ रुपये तक भी कुछ कुछ गोल्टा गया है जो बेस्ट क्वालिटी का है। आठ सौ से लगा के नौ सौ रुपये मीडियम प्याज, नौ सौ से लगा के हज़ार रुपये में मुक्कल प्याज है हमारा इंदौर मंडी में कल बिका है। हज़ार रुपये से लगा के ग्यारह सौ रुपये में एक्स्ट्रा सुपर प्याज, ग्यारह सौ से लगा के बारह सौ रुपये में हमारा फुल गोला साइज़ का जो प्याज आता है वो बिका है। बारह सौ से तेरह सौ के बीच में एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो सुपर प्याज है वो बिका है। किसान भाइयों ये तो हो गई कल के प्याज के भाव की जानकारी। एक आध लाख साढ़े तेरह सौ तक भी बिका है किसान भाइयों कल। मुझे लगता है आज प्याज कहीं ना कहीं देखा जाए तो हो सकता है पचास रुपये डाउन हो जाए, कुछ कह नहीं सकता। हालांकि रेक लगा हुआ है अभी इंदौर मंडी में और उसके कारण डाउन तो नहीं होगा, लेकिन हो सकता है। वो उसका कारण क्या है मैं आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि शाजापुर मंडी में कल जो आवक थी वो थी पंद्रह हज़ार कट्टे की, आज है तीस हज़ार कट्टे। अब हम बात कर लेते हैं कल के आलू के भाव और लहसुन के भाव इंदौर मंडी में। इसके बाद आवक की जानकारी देंगे इंदौर मंडी की। कल आलू किसान भाई सोलह सौ सत्रह सौ रुपये तक गया हमारा बेस्ट क्वालिटी का जोली साढ़े सत्रह सौ तक भी बिका ज्योति, लोकर दो हज़ार रुपये बिका। सोना चिप्स हमारा साढ़े सोलह सौ सत्रह सौ रुपये बिका, एल आर भी सत्रह सौ रुपये बिका किसान भाइयों। ज़्यादा बल्क की अगर मैं बात करूँ तो सोलह सौ रुपये तक आलू सभी प्रकार के बिके, लेकिन कुछ एक कुछ एक लाट जो है वो साढ़े सत्रह सौ सत्रह सौ तक भी गए। चलिए बात कर लेते हैं किसान भाइयों लहसुन की। लहसुन पचास रुपये से सौ रुपये से लगा के पाँच सौ छः सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से हमारी बारीक लहसुन बिकी है। छः सौ से बारह सौ रुपये मीडियम प्या मीडियम लहसुन, बारह सौ से लगा के अट्ठारह सौ रुपये मोटी लहसुन और अट्ठारह सौ रुपये से लगा के पच्चीस सौ रुपये में इक्का दुक्का लाट और पच्चीस सौ से तीन हज़ार के बीच में एक लोट बिका है किसान भाइयों लहसुन का कल इंदौर की चौतरा मंडी में। चलिए शुरुआत कर लेते हैं, आवक की जानकारी दे देते हैं आपको। आलू की आवक है ग्यारह हज़ार पैकेट, लहसुन की आवक है सोलह हज़ार पैकेट किसान भाइयों। वहीं अगर मैं बात करूँ किसान भाइयों प्याज की आवक की, तो अभी हाल फिलहाल अस्सी से पिचासी हज़ार प्लस कट्टे की आवक देखने को मिली है। ग्यारह बजे तक ये आवक बढ़ के एक लाख हो सकती है किसान भाइयों। पाँच एक हज़ार कट्टे बैलेंसिंग माल भी पड़ा हुआ है, तो नब्बे तो वैसे हो जाते हैं, दस एक हज़ार कट्टे और बढ़ने की उम्मीद है, यानी कि एक लाख कट्टे प्याज गाड़ी चली जाएगी प्याज की आवक की किसान भाइयों। ग्यारह बजे तक एक लाख कट्टे रहेंगे इंदौर की चौतरा मंडी में किसान भाइयों नीलामी के लिए। चलिए शुरुआत कर लेते हैं किसान भाइयों। ये तो हो गई हमारी इंदौर मंडी में जानकारी पूरी मैंने आपको दे दी है कि क्या है क्या नहीं है, कितनी आवक है, कल क्या रेट निकल कर आया है। अभी नीलामी प्रोग्राम इंदौर मंडी में शुरू नहीं हुआ है, अभी जैसे ही शुरू होता है मैं आपको जानकारी अवेलेबल करवाऊंगा, लेकिन डेढ़ बजे ही वीडियो आएगा मेरा अगला, उसी समय आपको जानकारी अवेलेबल करवाऊंगा किसान भाइयों।
अब हम बात कर लेते हैं कि सरकार प्याज स्टॉक निकालने की तैयारी में, समझ रहे बात आप, ढाई लाख टन प्याज सरकार के पास नेफेड कंपनी का प्याज अभी रखा हुआ है। उस प्याज को सरकार, नेफेड कंपनी का जो प्याज है सरकार उसे दिल्ली, गुवाहाटी जैसे जो बड़े बड़े शहर हैं, पुणे, बेंगलोर, दिल्ली, गुवाहाटी, आ, इन इन जैसे शहरों में बफर स्टॉक निकालने की प्रक्रिया चल रही है सरकार की। उसका मेन कारण है कि इन शहरों में छब्बीस रुपये प्रति किलो प्याज बिक रहा है खिरची में। थोक में तो वही है सत्रह सौ अट्ठारह सौ रुपये, लेकिन खेरची में छब्बीस रुपये किलो। इनको छब्बीस रुपये किलो का भाव अभी ज़्यादा लग रहा है। इनको पेट्रोल एक सौ नौ रुपये कम कम लग रहा है और छब्बीस रुपये ज़्यादा भाव लग रहा है प्याज का। लेकिन हमारे मध्य प्रदेश के किसानों को तो आठ से दस रुपये प्याज का भाव मिल रहा है, ये भी इन्हें ज़्यादा लग रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि ये भी इन्हें ज़्यादा लग रहा है। मैं गारंटी लिख के रख लो आप एक कागज़ पे, इस साल सरकार, मोदी सरकार ना तो दिल्ली में बनेगी, ना एमपी में बनेगी, ना किसी स्टेट में बनेगी। सुपड़ा साफ हो जाएगा भाजपा की सरकार का, मेरी गारंटी है, मेरी फुल गारंटी के साथ मैं बात बता रहा हूँ ये। और किसान भाइयों, पूर्ण रूप से इसे हराइए और किसी भी दूसरी पार्टी को लेके आइए जो किसानों का साथ दे। ऐसी अंधविश्वास वाली पार्टी जो अंधभक्ते भरे भरे हुए हैं, ऐसी पार्टी में ऐसी पार्टी में नहीं रहना। एक हमारे इंदौर के एक सांसद महोदय हैं जो मदद कर रहे हैं हमारे किसानों की, वो चाहे भाजपा में हो, कांग्रेस में हो, उससे मेरे को कोई मतलब नहीं है, या आम आदमी पार्टी में हो, लेकिन वो मदद कर रहे हैं। हमेशा वो बोलते हैं, किसानों की तरफ बोलते हैं। सत कमल पटेल ऐसा कुछ नाम है उनका, मैं भूल गया हूँ नाम, माफ़ी चाहता हूँ, नाम भूल गया हूँ, लेकिन बहुत अच्छे सांसद हैं, वो किसानों की लड़ाई लड़ रहे हैं। लेकिन जितने भी सांसद हैं बाकी के, इनको आप ना उठा के बाहर फेंक दीजिएगा अपने घर से आने वाले चुनाव में। समझ रहे हैं बात आप मेरी? जितने भी भाजपा में सांसद हैं इनको उठा के बाहर फेंकना आप लोगों को, क्योंकि सांसद ही बात रखता है। जब लोकसभा चलती है उस समय सांसद अपनी बात रखता है, लेकिन अभी तक हमारे एक भी सांसद ने बात नहीं रखी। सिर्फ एक इंदौर के सांसद हैं, उनका नाम मैं अगले वीडियो में हो सकेगा तो बताऊंगा आपको। तो उन्होंने अपनी बात रखी है, हर बार रखते हैं अपनी बात प्याज को लेकर, लेकिन सरकार एक सांसद पर सुनवाई नहीं कर रही है। और मामा जी को तो ऐसे फेंकना है हटा के, जैसे चाय के अंदर, दूध के अंदर मक्खी गिर जाती है, उस मक्खी को निकाल के हम क्या करते हैं, मार देते हैं, मरी हुई तो रहती है उसको मार देते हैं। तो उसी प्रकार से मामा जी को भी हटाना है मध्य प्रदेश सरकार में से, और मध्य प्रदेश में दूसरी सरकार लेके आना है, ये सरकार को हटाना है। बहुत हो गया हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम का लड़ाई झगड़ा, अब नहीं चाहिए हमें लड़ाई झगड़ा। हमारे बच्चे भूखे मर रहे हैं, हमें प्याज का दाम चाहिए, लहसुन का दाम चाहिए, हमारे गेहूं का दाम चाहिए। हमारा जो गेहूं है अभी उसका वाजिब दाम कितना होना चाहिए पता है आपको? साढ़े सात हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से। लेकिन मिल क्या रहा है? दो हज़ार उन्नीस सौ, दो हज़ार, साढ़े पाँच हज़ार का घटा है किसान भाइयों गेहूँ में। समझ रहे बात आप? तो ये ये सरकार ऐसी सरकार नहीं होनी चाहिए हमारे पास। समझ रहे ना बात आप? ये बफर स्टॉक निकालने की तैयारी में थी सरकार, यहीं दिल्ली, गुवाहाटी जैसे अन्य शहरों में प्याज का दाम कर, कम करना चाहती है सरकार। दिल्ली गुवाहाटी जैसे शहरों में प्याज का दाम कम करना चाहती है सरकार और उसी कारण से ये बफर स्टॉक निकाल रही है किसान ये सरकार। तो किसान भाइयों, ऐसी सरकार का क्या क्या करना अपने को, जो अपने को काम ही ना आए, किसानों को काम ना आए। तो इसका मुंह तोड़ जवाब आपको देना है अगले चुनाव में। और मैं राजपूत हूँ, मैं आपको पहले ही बता दूँ, मैं एक राजपूत हूँ और मैं अभी हाल फिलहाल भाजपा में हूँ, ठीक है, लेकिन मैं खुद भाजपा में वोट नहीं डालूंगा इस बार और ना किसी को डालने दूंगा। क्यों? क्योंकि ये किसानों की सरकार नहीं है, किसानों की हितैषी सरकार नहीं है। अगर किसानों के लिए कुछ करना चाहती थी तो ये विदेशों में हमारा प्याज एक्सपोर्ट करती, पाकिस्तान एक्सपोर्ट करती और भी कहीं जगह एक्सपोर्ट कर सकती थी और प्याज का दाम बढ़ा सकती थी। और मेरे सभी किसान भाइयों, आपसे भी एक निवेदन रहेगा मेरा कि इस बार प्याज जो है बहुत कम मात्रा में आप कीजिए, इतनी ज़्यादा मात्रा में प्याज ना ना कीजिए। चलिए हम शुरुआत कर लेते हैं, बहुत सारी मंडियों के भाव बताना रह गए आपको। मालेगांव मूंगसे मंडी की अगर मैं बात करूं, यहाँ पर ऊपर में दो चार दस लोड एक्सपोर्ट क्वालिटी के सुपर प्याज बारह सौ चालीस से तेरह सौ अस्सी रुपये तक बिके हैं। सटाना मंडी की अगर बात करूं, सटाना नासिक की सटाना मंडी की, यहाँ पर एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज एक हज़ार से लगा के चौदह।